जय जी बात करें एक नई शुरुआत नई फिल्म की नवरात्रि में करिया जैसे फिल्म का नाम है काफ़ी यूनिक है एक्साइटमेंट भी है।
बहुत यूनिक है हाँ।
क्या कहना चाहेंगे इस फिल्म का हिस्सा बनकर और इसमें आप मेन लीड हीरोइन हैं?
जी। जी, सबसे पहले तो अ, अपने देखने वाले सारे श्रोतागण को, ऑडियंस को अपने प्यार भरा नमस्कार, प्रणाम, अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को ढेर सारा शुभकामनाएं बोलना चाहूँगी नवरात्रि की और रमज़ान की। हमारा फर्स्ट रमज़ान था और नवरात्रि I think second day था, है ना? हाँ, सेकेंड डे था। तो फर्स्ट रमज़ान को मैं करिया फिल्म की शूटिंग सेट पे हूँ। बहुत खुशी की बात है, मुझे बहुत अच्छा लगा और सबके साथ काम करके भी बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छी यूनिक है, यूनिट है, बहुत मज़ा आया। और हमारे प्रोड्यूसर साहब हैं AngadOjha जी और हमारे डायरेक्टर साहब हैं <laughs> AngadOjha जी, हमारे फिल्म के हीरो हैं AngadOjha जी, हमारे फिल्म के राइटर हैं AngadOjha जी, मल्टी टैलेंटेड। सो बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है कि इतना कुछ हैंडल करके, इतना काम होके, इतना कूल करके पूरी यूनिट को संभाल रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। सो ये चीज़ एक्सपीरियंस और पेशेंस सीखने को मिल रही है, बहुत मज़ा आ रहा है। मैं उम्मीद करूँगी कि इस करिया फिल्म का जब भी ये लॉन्च हो, जब भी ये रिलीज़ हो, तो आप लोग अपनी नज़दीकी सिनेमा घरों में जाके ज़रूर देखें, क्योंकि ये फिल्म दो लैंग्वेज में रिलीज़ होगी, एक फर्स्ट भोजपुरी और सेकेंड तेलुगु। सो बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा लग रहा काम करके। और ख़ास करके अ, अ, और कुछ बोलना चाहूँगी कि खेसारी जी के बारे में <laughs> आप लोग को तो पता ही है कि मेरे फेवरेट सुपरस्टार और उनकी एक गाना रिलीज हुई है, जो शूट हो रहा था तो मैं सेट पे थी और लाइव परफॉर्मेंस देखा। उसमें लीड एक्ट्रेस भूमिका निभा रही हैं पाखी हेगड़े जी, जो बहुत सीनियर हैं, बहुत सीनियर हैं, बहुत अच्छी हैं, बहुत उनके अंदर भी बहुत सारी टैलेंटेड है। डांस तो ओसम, लैंग्वेज तो ओसम। जब वो परफॉर्म करती हैं तो मैं तो ऐसे आँख फाड़ के देखती हूँ कि क्या एनर्जी लेवल है उनका। सो मैं गॉड से प्रे करूँगी कि उनका हमेशा ये एनर्जी लेवल बना रहे। इसका टाइटल है बंगलिनिया, जिसमें ले, लीड एक्टर एक्टर में है अपने प्यारे खेसारी लाल यादव जी, जो आप लोगों के दिल पे राज करते हैं, और लीड एक्ट्रेस में है पाखी हेगड़े जी। ये गाना बहुत मतलब ग्रोथ किया कम टाइम में, इतने कम टाइम में फोर फाइव मिलियन हो गया। सो उन लोगों को कांग्रेस बोलना चाहूँगी, कॉन्ग्रेचुलेसन कि आप लोगों ने इतने कम टाइम में इतना हिट सॉन्ग दिया। और पाखी हेगड़े जी को तो खास करके मैं बोलना चाहूँगी कि इतने टाइम बाद उन्होंने इंडस्ट्री में बैकअप लिया और इतना हिट सॉन्ग दिया आप सभी लोगों को। सो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग उस गाने को और प्यार दें और जो नहीं देखे हैं उस गाने को जाके सर्च करें, बंगलिनिया न्यू सॉन्ग खेसारी लाल यादव, जो आप लोगों के दिल पे राज करते हैं, और उस सॉन्ग को ढेर सारा प्यार दें। और हाँ, इस मतलब कि ये फ़िल्म की जो शूटिंग हो रही है आ, मतलब आ, मुझे लग रहा है कि कुछ दिन अभी यूपी में होगी देवरिया में शूट कर रही हूँ मैं और ख़ास करके मैं देवरिया से हूँ सो बहुत अच्छी बात है। <laughs> बहुत मज़ा आ रहा है अपने मातृभूमि पे अपने मदर टोन पे शूट करके और बहुत मज़ा आ रहा मतलब कि मैं अपनी एक्सपीरियंस अपडेट आप लोगों को करती रहूँगी कि मुझे कैसा लग रहा है। तो मुझे लग रहा है चार से पाँच दिन और यहाँ शूट करेंगे, उसके बाद से हम लोग हैदराबाद में शूट करेंगे। वो सारे भी अपडेट्स मैं आप लोगों के इस प्यारे चैनल के थ्रू देते रहूँगी। सो अभी मैं फ़िल्म की बहुत सारी लॉकडाउन के बाद मैंने चार छः सात मूवी की कल्लू की दुल्हनिया किया, जान लेबू का किया दिनेश जी के साथ, कल्लू की दुल्हनिया अरविंद अकेला कल्लू जी के साथ, मैंने खेसारी जी के साथ भी जो मैं बहुत लाइक करती हूँ उनकी एक्टिंग, उनके मोमेंट, उनके परफॉर्मेंस, उनके डायलॉग डिलीवरी, उनका डांस, उनका सिंगिंग ओसम, जिसको आप लोग बहुत लाइक करते हैं। तो मैं भी लाइक करती हूँ, उनके साथ भी मैंने एक मूवी की थी बाप जी और दिनेश जी के साथ में फ़र्स्ट मूवी की थी जान लेबू का, अरविंद अकेला कल्लू जी के साथ भी मैंने फ़र्स्ट मूवी किया था कल्लू की दुल्हनिया, और उसके बाद से मैंने आंचल किया था, एक छैला छः लैला किया था और सिंहासन किया था और एक राधा एक मीरा किया था और इसके बाद से अभी जस्ट मैं करके आई रिसेंटली बेबसी और अभी आप देख रहे हैं मुझे करिया के सेट पे। सो, बहुत मज़ा आ रहा। अभी आने वाली film back to back dubbing पे एडिटिंग पे बहुत सारी फ़िल्में अभी जा रही हैं। सो, जैसे ये कोविड से हटेगा जैसे सारी चीज़ें फिर पहले जैसी हो जाएगी फिर से वो आएगा। और हाँ आपने पूछा कि जैसे कि फ़िल्म के बारे में पूछा मैं टॉपिक थोड़ा सा छेड़ने चेंज करना चाहूँगी कि अभी एक शूटिंग चल रही थी अंगूठा छाप सबका बाप जिसको प्ले कर रहे थे दिनेश लाल यादव जी हमारे प्यारे चहेते जिनके साथ अभी मैंने रिसेंटली काम किया जान लेबू का। तो बहुत बैड न्यूज़ है कि कोविड पॉजिटिव आया है। सो मैं गॉड से प्रे करूँगी इस रमज़ान में, इस नवरात्रि में कि वो बहुत जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं, उनकी पूरी यूनिट स्वस्थ हो जाए, आम्रपाली जी भी स्वस्थ हो जाएं। मैं गॉड से यही प्रे करूँगी कि जितना जल्दी हो सके वो लोग स्वस्थ हो जाएं और फिर से अपने इंडस्ट्री में अपने काम पे लग जाएं।